नवस्कार आप देख रहे हैं नेशन न्यूज मैं हूँ आपके साथ खुस्पू सांगवे बिहार में क्रोणा का रफ्तार जो है अब वो कम होता हुआ न जरा रहा हाला कि बिहार में जब चुनाव था तो उस दोरान जो क्रोणा का रफ्तार था उसमें काफी तेजी देखी जा रही थी लगतार जो आक्र है उसमें विर्दी दर्ज की जा रही थी लेकिन अब करोणा का जो रफ्तार है उसमें कमी देखी जारी है स्वास्त विभाग ने जो अपडेट जारी किया है उसके मुताबिक बिहार में जो क्रोणा के टोटल केसेस हैं वह 400 बाड़ा पाए जो सबसे पहले पाइदान पर दूसरे पाईदान पर जो है और आंगाबाद और तीसरे पाइदान पर बेगिसराय मरीजो की संधार 155 बड़ा23 ओर अंगाबाद में बेगैं जो रहें तो बात करेंगे बिहार जहां 6 मरीज पाएगे हैं वहीं अगर बाका की बात करें तो वहां एक मरीज है भागलपुर में 16 भोशपुर में 1 बकसर में 8 दरभंगा में 3 इस चंपारण में 9 गया में 13 वहीं गोपाल गंज में 4 मरीज पाएगे हैं वहीं अगर जमुई की बात कर ले तो वहां आज जो है दो मरीज मिले हैं वहीं जहानाबाद में 7 मरीज, कैमूर में 1 मरीज, कटिहार में 8, खगडिया में 1, किशन गंज में 5, लखी सराय में 2, मधेपूरा में 10, मधुवनी में 7, मुंगेर में 8, मुझभरपुर 11, नालंदा म में 11, नवादा में 11, पुर्णिया में 5, रोहतास में 4, सहरसा में 18, वहीं समस्तिपुर में 9 मरीज हैं, इसके साथ ही अगर सारन की बात कर ले तो यहां आज 11 मरीज मिले हैं, वहीं सेखपूरा में 1 मरीज, सीता मरी में 1, सिवान में 3, सुपॉल में 6, वैशाली में 2, और व बिहार में 412 मरीज में, वहीं अगर बिहार में total case की बात कर ले करोना के तो अब तक 23,444 मरीज मिले हैं, वहीं अगर active cases की बात कर ले बिहार में, तो 5,601 मरीज पाए गाए हैं, इसके साथ ही बिहार में जो recovery rate का आकरा है, वह 97.22 प्रतिसत पाए गया है, जो कि किसी अन्य से 10 प्रतिसत बिहार जो है आगे चल रहा है, तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं, नेशन न्यूज के साथ, नमस्कार